दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसी motor के बारे में जिसे हम सभी अपने बचपन से इस्तेमाल करते आ रहे हैं। फिर चाहे वो हमारे घर में लगे पंखे की motor हो, मॉल्स में लगे एक्सीलेटर की motor हो या फिर लार्ज कंपनीज में लगी हैवी मशीन्स की motor, ये सारी motor कहलाती हैं Single Phase Induction Motor. आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि मोस्ट पॉपुलर motor जो कि एक Single Phase Induction Motor होती है, जो हर जगह आपको देखने को मिलती है, आखिर ये motor जिसने हमारी ज़िंदगी को इतना आसान बना दिया है, ये काम कैसे करती है, कैसे इस motor को बनाया जाता है, क्यों इस मोटर्स के अंदर Capacitor को लगाया जाता है, अगर इस motor में Capacitor नहीं लगाया तो क्या होगा। आज इस टॉपिक को इस वीडियो में बिल्कुल आसान भाषा में जानेंगे और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप भी इस motor के इंजीनियर कहलाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, भारत के अंदर दो तरह की बिजली इस्तेमाल की जाती है। एक होती है सिंगल फेज की सप्लाई जिसे हमारे घरों में भेजा जाता है, एक होती है थ्री फेज की सप्लाई जो कि मशीन्स को चलाने के लिए, लार्ज लोड को चलाने के लिए कंपनीज के अंदर भेजी जाती है। तो थ्री फेज की सप्लाई तो कंपनी में डिस्ट्रीब्यूट की जाती है, लेकिन जो सिंगल फेज की सप्लाई है, अगर आप इंडिया में हैं तो हम सभी के घरों में डोमेस्टिक पर्पज़ के लिए एक सिंगल फेज की सप्लाई भेजी जाती है। अब जो सिंगल फेज की सप्लाई है, इस सप्लाई पर जो भी motor चलाई जाती है वो कहलाती है Single Phase Induction Motor. अब जो भी आपके घर के अंदर मोटर्स लगी हैं, चाहे वो पंखा हो, मिक्सी हो या आपकी वॉशिंग मशीन हो, जो भी motor हो, ये सारी सिंगल फेज पर चलती हैं, इसलिए इन्हें Single Phase Motor कहा जाता है। अब दुनिया की कोई भी motor हो, उसके दो मेन पार्ट होते हैं, एक होता है उसका स्टेटर, एक होता है उसका Rotor. स्टेटर वो पार्ट होता है जो कि मूव नहीं करता, जो कि रोटेशन में नहीं आता, जो घूमता नहीं है, जो स्थिर रहता है, तो स्टेशनरी पार्ट कहलाता है हमारा स्टेटर। और एक होता है Rotor जो कि घूमता है, जिसकी वजह से motor रनिंग कंडीशन में आती है, उसे कहते हैं हम Rotor. अब Single Phase Induction Motors के अंदर हम स्टेटर को सप्लाई देते हैं, Rotor को सप्लाई नहीं देते। यहाँ पर आपको एक नोटिस करने वाली बात है, Single Phase Induction Motors के अंदर हम स्टेटर में सप्लाई देते हैं, Rotor के अंदर कोई भी सप्लाई नहीं दी जाती। मीन्स जो घूमने वाला पार्ट है उसको बिजली से कनेक्ट नहीं करते, जो बिना घूमने वाला पार्ट है, जो स्टेटर कहलाता है, जिसके अंदर Winding की जाती है, जिसके अंदर कॉपर वायर लगी दिखती है, वो कहलाता है स्टेटर। तो स्टेटर के अंदर सिंगल फेज की सप्लाई दी जाती है और Rotor में कोई भी सप्लाई नहीं दी जाती Single Phase Induction Motors के अंदर। अब ये काम कैसे करता है, क्या होता है इंडक्शन, क्यों इस motor का नाम इंडक्शन पड़ा, अब इस पर आ जाते हैं। अब जो भी आपका स्टेटर होता है, इसके अंदर बहुत सारे तीत होते हैं। तीत कहने का मतलब है कि आपको ये जो उभरा हुआ पार्ट दिख रहा है, जो आपको ये स्लॉट्स दिख रहे हैं, जो आपको ये गड्ढे टाइप में दिख रहा है, इन्हें ही कहा जाता है तीत। तो इन तीत के अंदर फंसाई जाती है Winding और इस Winding को दी जाती है सिंगल फेज सप्लाई। अब सिंगल फेज सप्लाई देने के बाद क्या होता है और कैसे ये काम करती है motor, और कैसे इस motor में जो है एक बटन दबाने से आपकी motor चल जाती है, अब इसको समझते हैं। दोस्तों, अभी हमने देखा कि स्टेटर के अंदर बहुत सारे तीत होते हैं, तो उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा Winding की जाती है। अगर मैं आपको इसको लेकर समझाऊंगा तो आप भी कंफ्यूज हो जाओगे और आपको ये टॉपिक समझ नहीं आएगा। हम सिंपल लैंग्वेज में सिंपल तरीके से समझते हैं। मान लीजिए हमने स्टेटर में से दो तीत निकाले, एक तीत को ऊपर रख दिया, एक तीत को नीचे रख दिया और एक सिंगल तार लेके मैंने इसके ऊपर Winding कर दी।
अब ये जो Winding हो गई है ये हमारी कहलाएगी स्टेटर Winding, जिसमें हम जो है अपनी सिंगल फेज की सप्लाई देंगे 220 वोल्ट। अब ये जो स्टेटर है, मैंने अभी आपको बताया, इस स्टेटर के अंदर रखा जाता है Rotor. जब हमने इस Rotor को इस स्टेटर के अंदर रखा और जब हम सप्लाई देंगे तो क्या होगा, तो जो भी आपकी सिंगल फेज की सप्लाई होती है वो एसी सप्लाई होती है, जिसे हम ऑल्टरनेटिंग करंट कहते हैं। ऑल्टरनेटिंग इन नेचर होता है, ऑल्टरनेटिंग मतलब ही होता है बदलाव। तो जो भी आपका एसी करंट होता है वो एक बार पॉजिटिव होता है, एक बार नेगेटिव होता है, एक बार पॉजिटिव होता है, एक बार नेगेटिव होता है। जब ये पॉजिटिव नेगेटिव करंट इस Winding के अंदर जाएगा, इस करंट की वजह से इस Winding में जनरेट होगी एक मैग्नेटिक फील्ड। अब मैग्नेटिक फील्ड्स की वजह से होगा क्या कि जब भी आप इसके अंदर Rotor को रखोगे तो ये जो मैग्नेटिक फील्ड है इस Rotor के अंदर से होती हुई जाएंगी। अभी जो Rotor था, जो घूमने वाला पार्ट था, जब इसके अंदर से मैग्नेटिक फील्ड होती हुई जाएंगी तो ये जो मैग्नेटिक फील्ड है ये वेरिंग इन नेचर है। वेरिंग कहने का मतलब है वो टाइम के साथ चेंज हो रही है। अब ये चेंज क्यों हो रही है, मैंने अभी आपको बताया कि जो भी एसी करंट होता है वो एक बार पॉजिटिव होता है, एक बार नेगेटिव होता है। तो जब पॉजिटिव आएगी तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ऊपर से नीचे की तरफ जाएंगी, जब नेगेटिव साइकिल आएगी तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस नीचे से ऊपर की तरफ जाएगी। और जैसे आप एसी करंट भेजेंगे तो ये लगातार इतनी जल्दी जल्दी प्रोसेस होगा कि जो आपके Rotor के अंदर है वो फ्लक्स का चेंज होना स्टार्ट हो जाएगा। इसी प्रिंसिपल को कहा जाता है इंडक्शन। इंडक्शन मतलब क्या हुआ कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस किसी क्लोज्ड बॉडी के अंदर गई और उस क्लोज्ड बॉडी के अंदर वो चेंज हो रही है। जब भी ये जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस उस Rotor के अंदर चेंज होंगी, चेंज कहने का मतलब है ऊपर नीचे होगी, वो कम ज्यादा होंगी, इसकी वजह से उस Rotor के अंदर भी एक करंट जनरेट हो जाता है, एक करंट प्रोड्यूस हो जाता है, जिसे हम इंडक्शन का फिनोमेना कहते हैं। इंडक्शन फिनोमेना एक ऐसा फिनोमेना है जिसमें Rotor को बिना करंट दिए उसके अंदर हम करंट प्रोड्यूस कर देते हैं with the help of magnetic fields. और जब भी Rotor के अंदर मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती हैं, जब भी Rotor के अंदर मैग्नेटिक फील्ड जाती हैं, उसकी वजह से करंट आता है, तो Rotor की अपनी भी एक मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो जाती है, जैसे Winding की हो रही थी। और जब Rotor की मैग्नेटिक फील्ड और आपके स्टेटर की मैग्नेटिक फील्ड, जो भी Winding की मैग्नेटिक फील्ड है, ये एक दूसरे को अपोज करती है, तो उस कंडीशन में Rotor स्टार्ट नहीं होता, Rotor रोटेशन में नहीं आता। कि हम सभी जानते हैं, हमने बचपन में काफी बार करा है, दो चुंबक लेते हैं, उस चुंबक को एक तरफ से दूसरी चुंबक की तरफ लगाते हैं तो वो उसको चुपक जाती है, और उसी चुंबक को अगर हम घुमा के लगाते हैं तो वो उसको चुपकती नहीं है, चाहे हम कितना भी फोर्स लगा लें, वो रिपेल होती है। तो सेम कंडीशन यहाँ पर जनरेट हो रही है, एक मैग्नेटिक फ्लक्स जनरेट हो रहा है कॉइल का, एक मैग्नेटिक फ्लक्स जनरेट हो रहा है Rotor का। Rotor के पास अपना कोई भी मैग्नेटिक फील्ड नहीं था, उसका मैग्नेटिक फील्ड हमने ही जनरेट कराया इस Winding की वजह से, इस स्टेटर की वजह से। तब ये दोनों मैग्नेटिक फ्लक्स आपस में अपोज करेंगे तो उस कंडीशन में जो Rotor है वो रोटेट नहीं करेगा, वहां पर जो है स्टेटर अपना धक्का लगाएगा, Rotor अपना धक्का लगाएगा, तो Rotor मूवमेंट में नहीं आएगा। या तो हम किसी भी कंडीशन में एक बार Rotor को घुमा दें तो जो हमारा Rotor है वो घूमने लगेगा, या फिर किसी कोई ऐसा हम एक अरेंजमेंट कर दें कि Rotor में जो मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो रही है और जो ऊपर वाली मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो रही है वो एक दूसरे को अपोज करें। अपोज करेंगे तो हमें पता है कि फोर्स लगेगा और Rotor जो है हमारा रोटेशन में आ जाएगा। तो इस वजह से ही इस मोटर्स के अंदर आपको Capacitor लगा हुआ दिखेगा। हम सभी के घरों में पंखा लगा हुआ होता है, उसके अंदर भी Capacitor लगा देते हैं।
जब कभी भी आपका घर वाला पंखा कम घूमने लगता है या वो एक बटन दबाने से ऑन नहीं होता है तो आपको एडवाइस मिलती है कि इसका Capacitor बदल दो। इसका Capacitor बदलने का रीज़न ही यही है कि जो भी आपकी स्टेटर और मैग्नेटिक फील्ड्स की वजह से जो Rotor घूम नहीं पा रहा है, वो जो है वाइब्रेट कर रहा है, वो रोटेशन में नहीं आ रहा है, तो जब हम Capacitor लगा देते हैं तो यहाँ पर जो है एक अलग तरह का अरेंजमेंट जनरेट हो जाता है, एक अलग तरह की मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती है, जिसकी वजह से जो Rotor है वो अपोज होने लगता है और जो Rotor है वो रोटेशन में आ जाता है। अब ये वर्क कैसे करता है? तो जो भी आपकी वाइंडिंग्स करते हैं मोटर्स के अंदर, उसके अंदर एक सिंगल Winding नहीं होती है, उसके अंदर दो तरह की Winding होती है। एक होती है Main Winding जो कि मैंने आपको करके दिखा दी। इसके साथ हम कनेक्ट कर देते हैं एक auxiliary winding. Auxiliary winding आप देख सकते हैं कि मैंने दो तीथ और लिए, एक तार को कॉमन करके दूसरे तीथ में कनेक्ट करके मैंने इसी Winding से कनेक्ट कर दिया। अब अब यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ऑल्टरनेटिंग करंट की वजह से जो भी मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पर जनरेट होगी वो रोटेटिंग इन नेचर हो जाएगी। रोटेटिंग इन नेचर कहने का मतलब है ऊपर साउथ बनेगा, नीचे नॉर्थ बनेगा, तो साइड में भी साउथ बनने लगेगा और इस साइड में नॉर्थ बनने लगेगा, जिसकी वजह से हम कह सकते हैं कि यहाँ पर एक रोटेटरी मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो जाएगी। अब यहाँ पर जब हम अपने Rotor को रखेंगे तो Rotor के ऊपर एक अपने आप ऑटो जो है एक धक्का जो है उसके ऊपर लगने लगेगा और वो जो motor है आपकी सेल्फ स्टार्ट हो जाएगी। तो इसलिए हम अपनी motor को सेल्फ स्टार्ट बनाने के लिए एक बटन पर आपकी motor चालू हो जाए, उसको धक्का ना देना पड़े, उसको डंडे से ना हिलाना पड़े, आपके पंखे को मूवमेंट में ना लाना पड़े, वो अपने आप ही एक बटन से चल जाए। इस वजह से हम इस मोटर्स के अंदर दो तरह की Winding हो करते हैं, main winding, auxiliary winding. और इन Winding को करने के साथ हमें कनेक्ट करना होता है Capacitor, ताकि जो मैग्नेटिक फील्ड है वो रोटेटरी इन नेचर हो, वो स्टेटरी इन नेचर ना हो, वो रोटेटरी इन नेचर हो, जिसकी वजह से जो motor है उसके जो Rotor है उसके ऊपर अपने आप ही एक धक्का लगे, जिससे जो motor है वो आपकी घूमने लगे। तो ये जो था एक बेसिक कॉन्सेप्ट था आपकी Single Phase Induction Motor का। सो I hope दोस्तों आपको ये जो वीडियो है काफ़ी ज़्यादा नॉलेजेबल लगी होगी। आप ये समझ गए होंगे कि घर में जो पंखे में motor लगी है वो उसमें Capacitor क्यों लगाया गया है, क्यों हमारी motor सिंगल फेज पर वर्क करती है, क्यों इन्हें इंडक्शन motor कहा जाता है। वीडियो आपको कैसी लगी मुझे अपना फीडबैक ज़रूर प्रोवाइड कराएं। मैं आपके लिए ऐसी नॉलेजेबल वीडियो इस चैनल पर लाता रहूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thankyou guys.